बांगलादेश की प्रदार मंत्री शेख हसीना की अगवानी के लिए पीएम मोदी खुद एरपोर्ट पहुंचे हैं बांगलादेश की प्रदार मंत्री अगवानी के लिए जब पहुंचे तो किसी भी रूट को ना सिर्फ डाइवर्ट करने की ना किया गया और ना ही ट्रैफिक को रूका गया अक्सर ही देखा जाता है कि जब भी कोई विविएपी मुवमेंट होती है तो ट्रैफिक रूट को डाइवर्ट कर दिया जाता है और ट्रैफिक को रूका भी जाता है लेकिन आज ऐसा नहीं हुआ शेख असीना के एरपोर्ट पहुंचने की तस्वीर है और प्रधान मंत्री खुद उनकी अगवानी के लिए पहुंचे है जी मीडिया समबाद आता रविंद्र हमार साथ जुड़ गया है रविंद्र आज प्रधान मंत्री जब पहुंचे एरपोर्ट तो किसी रूट को ना सिर्फ डाइवर्ट करने की जरूरत हुई या पिर प्रधान मंत्री ने ये आदेश निर्देश दिया था कि रूट डाइवर्ट ना किया जाए सामाने ट्रैफिक से वो पहुंचेंगे रविंद्र आपको रोक रहा हूं रविंद्र आपके पास लोट करा हूंगा लेकिन ये तस्वीर देखिए बंग्लादेश के प्रधार मंत्री शेख असीना पहुंची तो उनकी आगवानी के लिए प्रधान मंत्री खुद महां पर मौजूद है और उनका स्वागत करते गुलदस्ते के साथ चार दिन के दोरे पर शेख असीना हंदुस्तान आई हैं कई एहम समझोते दोनों देशों के बीच होने की उमीद हैं बाबल सुप्रियों मौजूद हैं वहाँ पर शेख असीना की अगवानी करने के लिए प्रधान मंत्री के साथ इसके अलावा भारत एदल के तमाम सदस्य मौजूद हैं चार दिन के दोरे पर शेख असीना भारत आई हैं और उनके आने पर खुद प्रधान मंत्री उनके स्वागत के लिए मौजूद है